हेलो गाइस, कैसे हो आप? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज हम बहुत ही प्यारा सा ब्यूटीफुल laddu gopal जी का ड्रेस बनाएंगे। इतना इजी तरीका मैंने इस वीडियो में बताया और साथ में हम कैप भी बनाएंगे। और जीरो से बारह तक के laddu gopal जी की कैप और ड्रेस हम कैसे बनाएंगे वो पूरी डिटेल मैंने इस वीडियो में बताई है। हम kanhaji का पूरा श्रृंगार करेंगे। गाइस, जो ये ज्वेलरी है ना, इनका भी मैंने फुल डिटेल में वीडियोस बनाए हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरी चैनल पर जाकर भी देख सकते हैं। तो ये है इयररिंग्स। तो हमने नेकलेस, कंगन, इयररिंग्स बाल गोपाल जी को पहना है। तो कैसे लग रहे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और ज़्यादा पसंद आए तो अपने मित्रों में ये वीडियो को ज़रूर शेयर करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑरेंज कपड़ा लिया है, साथ में अस्तर, और हम इस लेस का यूज़ करेंगे। तो इनकी लंबाई है गाइस थर्टी वन इंचेस और इनकी चौड़ाई है फाइव इंचेस। और घेरी की बात करें तो आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से ले सकते हैं। और यहाँ पे अस्तर मैंने जॉइंट लगा दिया है। आप अब ध्यान से देखना, देखिए यहाँ पे मैंने पाइपिंग, अस्तर, मेन फैब्रिक और लेस चारों को साथ में पकड़ते हुए हम एक ही टीच में जॉइंट कर देंगे। आप चाहो तो अलग-अलग टीच करके भी जॉइंट कर सकते हैं। पहले अस्तर को जॉइंट कीजिए, फिर पाइपिंग बनाइए और फिर इनके ऊपर लेस लगाए। लेकिन यहाँ पे मैं सब साथ में ही लेकर एक ही टीच में पूरी सिलाई कर लूँगी। तो देखिए गाइस, अस्तर को अच्छी तरह से सेट करना है, पाइपिंग को अच्छी तरह से रखना है, फिर इनके ऊपर हमें लेस को अटैच करना है और टीच करना है। ध्यान में रखें हमारा टेढ़ा मेढ़ा ना हो जाए। तो देखिए हमने एक ही सिलाई से चार चीज़ों को अटैच कर दिया। तो इस तरह से भी आप कम समय में बना सकते हैं। अब हम ऊपर की तरफ भी इस तरह से टीच लगा देंगे। तो ये हमारी स्ट्रिप बन के रेडी हो गई है। अब हम अस्तर पर इस तरह से टीच लगा देंगे ताकि बीच में कोई झोल ना पड़े और ड्रेस की फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आती है गाइस। गाइस इसी तरह से मैंने बहुत सारे laddu gopal जी के ड्रेस के वीडियोस बनाए हैं, मेरी चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। तो गाइस अब जो टेढ़ा मेढ़ा कपड़ा है ना, उसको हम अच्छी तरह से पहले फोल्ड करेंगे और ऊपर का पार्ट एक्स्ट्रा है उसको कट कर लेंगे। तो ये हमारी लंबी स्ट्रिप बन के रेडी है। तो गाइस आपको मैं फिर से इसका नाप दिखा देती हूँ।
तो इसका नाप है ट्वेंटी नाइन फाइव इंचज़ और इसकी चौड़ाई फोर इंचज़ है। हमने सिलाई की ने तो उसमें हमारा कपड़ा मुड़ गया है। अब हम इस तरह से धीरे धीरे हमें प्लेट्स लेने हैं। प्लेट्स हमें वन वन इंचज़ के लेने हैं। आप सुई की तरफ से ध्यान से देखना गाइज मैं कैसे कर रही हूँ। इस तरह से हमें पहले टीच करना है, फिर आगे की तरफ हमें लेना है ताकि बीच में कोई गैप ना पड़े और हमारी प्लेट्स भी बहुत ही अच्छी तरह से सेटिंग हो जाएगा इस। तो कुछ इस तरह से हमें थोड़ा आगे लेना है, फिर नज़दीक नज़दीक हमें इस तरह से प्लेट्स को रखनी है। तो इसी तरह से करने से हमारी प्लेट्स भी बहुत ही सुंदर आती है और ड्रेस का लुक भी बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए हम इसी तरह से पूरी स्ट्रिप की प्लेट्स लगा देंगे। तो यहाँ पे मैं नौ नंबर के kanhaji का ये ड्रेस बना रही हूँ। अगर आपके kanhaji दो नंबर के, पाँच नंबर के, छः नंबर के, के सात नंबर के हैं तो आपको जो नाप दिखाया है उसमें कम ज़्यादा करना है। तो यहाँ पे मैंने कमर की लंबाई साढ़े फाइव इंचज़ रखी है। फिर से हम एक टीच लगाकर पक्का कर देंगे ताकि हमारी प्लेट्स जो टेढ़ी मेढ़ी हो गई है वो सीधी हो जाए और फिनिशिंग भी बहुत अच्छा आता है। ये काटना ज़रूरी है ताकि हमारे नेफे की फिनिशिंग भी अच्छी आती है गाइस। तो यहाँ पे मैंने सात इंच का और चौड़ाई में मैंने वन इंच इस लिया है और इस तरह से हमें फोल्ड करके यहाँ पे नेफा बनाना है ताकि हम कमर के हिसाब से बाल गोपाल जी को पहना सके। अब बीच में हम इस तरह से डोरी रखेंगे और यहाँ पे एक टीच कर लेंगे फोल्ड करके। और ध्यान में रखना है कि डोरी के ऊपर हमें टीच नहीं करनी है, नहीं तो हमारी डोरी खिसकेगी नहीं। तो कुछ इस तरह से हम आसानी से बाल गोपाल जी का ड्रेस बना सकते हैं। अगर आप बाज़ार से इस तरह के ड्रेस खरीद कर लाते हो तो बहुत ही महंगा मिलता है। तो हम कम बजट में आसानी से घर पर ही अच्छा ड्रेस बना सकते हैं। अब हम चोली बनाएंगे। तो मैंने सोलह इंच लंबाई ली है और चौड़ाई इसकी थ्री इंच ली है। अब हम जैसे स्ट्रिप में हमने पाइपिंग लेस बनाया है उसी तरह से हम चोली में भी इस तरह से पाइपिंग बनाएँगे ताकि इसका लुक और भी अच्छा आए गाइस। तो कुछ इस तरह से मैंने कपड़े को मोड़कर इनके ऊपर ये पाइपिंग बनाई है। बहुत ही इजी और आसान तरीका है, कुछ भी दिक्कत नहीं होती है गाइस। तो देखिए गाइस, ये हमारी टीच हो गई है। अब हम इस तरह से मोड़ेंगे और यहाँ पे वन इंच तक ही सिलाई करनी है। तो ये हमारी सिलाई हो गई है। अब हम सीधा कर लेंगे और इस तरह से मोड़ कर कमर का नाप ले लेंगे और बीच में इस चोली को टीच करके अटैच कर देंगे। आप चाहो तो चोली को अलग से भी रख सकते हो। तो ये हमारी टीच हो गई है। ध्यान में रखना है हमारी डोरी के ऊपर टीच ना हो जाए। तो ये हमारा बढ़िया सा प्यारा सा laddu gopal जी का dress बनके रेडी है। तो देखिए गाइस, है नहीं इजी तरीका। तो अब हम बनाएंगे कैप। कैप तो बहुत ही इजी तरीका है, आसानी से हम बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम कैप में इस तरह से पाइपिंग भी बनाएंगे और इनके ऊपर ये लेस का भी यूज़ करेंगे ताकि हमारा कपड़ा थोड़ा कड़क हो जाए और हमारी पगड़ी भी फिनिशिंग वाली बने। गाइस, आपने वीडियो में देखा ना कितने सुंदर लग रहे थे हमारे kanhaji. तो गाइस, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो अपने मित्रों में वीडियो को ज़रूर शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। फिर से हम एक ऊपर की तरफ टीच लगा देंगे। तो ये हमारी स्ट्रिप बनके रेडी है। अब हम क्या करेंगे, आप ध्यान से देखना, कुछ इस तरह से हमें मोड़ना है और तीन उंगलियों से नौ नंबर के kanhaji का सिर आ जाता है गाइस। तो कुछ इस तरह से मोड़कर हम यहाँ पे टीच करके पक्का कर देंगे ताकि हमारी पगड़ी यहाँ से छूटे नहीं। ध्यान में रखना है कि नीचे वाला पार्ट टीच ना हो जाए। तो ये प्यारी सी पगड़ी बनके रेडी है गाइस। अगर वीडियो पसंद आए तो मित्रों में ज़रूर शेयर करना। इस तरह से कलगी भी बना सकते हैं। धन्यवाद।